Hello friends and welcome back to Showreel. मैं हूं दीक्षा और आज हम बात करेंगे बॉलीवुड की कुछ मसालेदार खबरों की। जी हां, बढ़ते हैं हमारे बॉलीवुड के सफर में और जानते हैं आज की सबसे पहली खबर के बारे में। आपको बता दें, बॉलीवुड की हसीन अदाकारा रवीना टंडन ने शुक्रवार को अपनी पंद्रहवीं सालगिरह मनाई। इस खास मौके पर रवीना टंडन ने अपने पति अनिल थदानी को बेहद खास अंदाज में शुभकामनाएं भी दी। इसी के साथ आपको बता दें, इन दोनों की शादी साल 2004 में हुई थी। रवीना टंडन ने शादी के 15 साल पूरे होने पर ऑफिशियल इंस्टाग्राम पर अपनी शादी की कुछ तस्वीरें शेयर की हैं, जिसमें रवीना दुल्हन के लिबास में नजर आ रही हैं। इसके अलावा उन्होंने अपने पति अनिल थदानी के साथ भी अपनी तस्वीरें साझा की है। अभिनेत्री के फैंस उनकी इस तस्वीर को काफी पसंद कर रहे हैं। उन्होंने तस्वीरों को शेयर करते हुए इमोशनल कैप्शन भी दिया है। रवीना टंडन ने लिखा है, पंद्रह साल के प्यार, हंसी, ईमानदारी पर मुझे भरोसा है। आपके लिए मेरा प्यार हर एक गुजरते दिन के साथ बढ़ता ही जा रहा है। बताया जा रहा है कि वह जल्द ही अपने प्रोडक्शन हाउस शुरू करने वाली हैं और इसके तले वह एक वेब सीरीज भी बना रही हैं। पता हो कि रवीना की फिल्में जितनी चर्चा का विषय रही हैं, उतना ही उनका अक्षय कुमार के साथ अफेयर भी। एक समय ऐसा था जब रवीना टंडन और अक्षय कुमार के अफेयर की चर्चा खूब होती थी। एक्ट्रेस तापसी पन्नू अक्सर ही अपने फैशन स्टाइल को लेकर चर्चाओं में बनी रहती हैं। इसके अलावा आपको बता दें, उनके इंस्टाग्राम फॉलोअर्स की बात करें तो वो करीब 9.5 मिलियन हैं। कभी-कभी वो अपने ट्रेंडिंग टॉपिक्स पर कमेंट्स को लेकर तो कभी अपने फिल्म के परफॉर्मेंस को लेकर अक्सर चर्चाओं में रहती हैं। आइए जानते हैं तापसी पन्नू के कुछ और पहलू। तापसी ने बेबी और पिंक जैसी फिल्मों से दर्शकों का दिल जीता है। पिछले साल मुल्क, मनमर्जियां और सूरमा जैसी हिट फिल्में देने वाली एक्ट्रेस तापसी पन्नू ने अपने प्रेम संबंध को लेकर बड़ा खुलासा किया है। जी हां, रिलेशनशिप को लेकर तापसी पन्नू का ये खुलासा उनके फैंस को हैरान भी कर सकता है। उन्होंने बताया है कि पहली बार वे रिलेशनशिप में नाइन्थ क्लास के समय आई थी। तापसी पन्नू की अगली फिल्म बदला है, इसमें उनके साथ महानायक अमिताभ बच्चन भी मुख्य भूमिका में होंगे। इससे पहले दोनों सुपरहिट फिल्म पिंक में नजर आए थे। सुजॉय घोष के निर्देशन में बन रही ये फिल्म 8 मार्च को बॉक्स ऑफिस पर रिलीज होगी। छोटे पर्दे के जाने माने कलाकार करण सिंह ग्रोवर आज अपना सैंतीसवां जन्मदिन मना रहे हैं। आपको बता दें, करण सिंह ग्रोवर का जन्म 23 फरवरी उन्नीस राजधानी दिल्ली में हुआ था। इसके बाद उन्होंने अपने आगे की पढ़ाई मुंबई में ही की थी। आपको बता दें, साल 2004 में करण सिंह ग्रोवर ने अभिनय की दुनिया में अपना कदम रखा था। वहीं साल 2015 की अगर बात करें तो उन्होंने बड़े पर्दे पर काम करने का मौका मिला था। इसके बाद एक साल बाद ही 2016 में करण सिंह ग्रोवर ने बिपाशा बासु से शादी कर ली थी। करण की तीसरी तो बिपाशा की ये पहली शादी थी। बिपाशा ने बताया कि जब करण ने उन्हें प्रपोज किया तो उनका रिएक्शन काफी हैरान कर देने वाला था। बिपाशा ने करण के प्रपोजल के बाद कहा कि वह शादी में विश्वास करती हैं, लेकिन अभी वे इस बारे में नहीं सोच रही हैं। इस दौरान तकरीबन 10 मिनट तक करण अपने घुटनों के बल बैठे रहे। फिल्म गली बॉय में रणवीर सिंह और आलिया भट्ट के अलावा यदि किसी एक्टर की चर्चा है तो वो है सिद्धांत चतुर्वेदी। जी हां, सिद्धांत चतुर्वेदी ने गली बॉय में रणवीर के मेंटर यानी एमसी शेर का किरदार निभाया है। आपको बता दें कि सिद्धांत ने इस फिल्म के जरिए न ही केवल ऑडियंस का बल्कि महानायक अमिताभ बच्चन का भी दिल जीत लिया है और इसका सबूत है खुद बिग बी का तोहफा जो कि गली बॉय एक्टर ने सोशल मीडिया पर शेयर किया है। Please take a look. Siddhant Chaturvedi ने इंस्टाग्राम पर बिग बी के भेजे गए फूलों के साथ एक नोट भी शेयर किया है। तस्वीर में वह फूलों के गुलदस्ते के साथ नोट भी पकड़े हुए हैं। इस तस्वीर को शेयर करते हुए सिद्धांत ने लिखा, सादर प्रणाम, आपका उपहार और आशीर्वाद मिला जो मेरे लिए अकल्पनीय है। इस खुशी की व्याख्या मैं शब्दों में नहीं कर सकता। ये मेरे लिए सौभाग्य और गर्व का पल है और अब बस आपके चरण स्पर्श की कामना करता हूँ। सिद्धांत चतुर्वेदी ने इंटरनेट इंडस्ट्री में साल 2016 में कदम रखा था। करियर की शुरुआत में वेब सीरीज लाइफ सही है और इनसाइड एज से की थी। बॉलीवुड में इन दिनों रिक्रिएट का दौर चल रहा है। किसी न किसी फिल्म में कोई न कोई गाना रिक्रिएट करते ही रहते हैं और इसे लेकर दिग्गज गायिका लता मंगेश लता मंगेशकर ने कई बार आपत्ति भी जताई है। अब एक बार फिर से वो टोटल धमाल के रिक्रिएट वर्जन मुंगड़ा पर खासी नाराज दिख रही हैं, जिस पर एक्टर अजय देवगन ने अपनी राय भी जताई है। बता दें कि साल 1978 में रिलीज हुई फिल्म इनकार में गाना मुंगड़ा फिल्माया गया था। यह गाना हेलन पर फिल्माया गया था और उषा मंगेशकर ने इसे गाया था। उस वक्त का यह गाना सुपरहिट रहा था। टोटल धमाल में इसे सोनाक्षी सिन्हा पर फिल्माया गया है। केवल लता मंगेशकर ही नहीं बल्कि उषा मंगेशकर ने भी इस पर आपत्ति जताई है। अजय देवगन ने कहा कि लता जी बहुत सीनियर हैं। बॉलीवुड में इस वक्त बहुत सारे गानों को रिक्रिएट करने का चलन चल रहा है। वो लोग इस बारे में नहीं सोचते हैं। अगर लता जी को बुरा लगा है तो वो मुझे थप्पड़ मार सकती हैं। उन्हें ऐसा करने का पूरा हक है। मैं सच में कह रहा हूं कि वो मुझे आकर डांट सकती हैं। अगर उन्हें बुरा लगा है तो मैं माफी मांगने को भी तैयार हूं। मीटू मूवमेंट के तहत संजू फिल्म की असिस्टेंट डायरेक्टर ने डायरेक्टर राजकुमार हिरानी पर यौन शोषण का आरोप लगाया था, जिसके बाद ही राजकुमार हिरानी आम लोगों की नजरों से गायब थे। आपको बता दें, हाल ही में सोशल मीडिया पर एक तस्वीर वायरल हो रही है जिसमें राजकुमार हिरानी नजर आ रहे हैं। लंबे समय बाद राजकुमार हिरानी को कोई तस्वीर सामने आई है। इस तस्वीर में वो फिल्म भारत के प्रोड्यूसर अतुल अग्निहोत्री के साथ नजर आ रहे हैं। यह तस्वीर किसी चार्टर्ड प्लेन में खींची हुई लग रही है। दरअसल अतुल अग्निहोत्री ने सोशल मीडिया पर इस फोटो को शेयर किया है। फोटो में दोनों आमने सामने बैठे दिख रहे हैं। अतुल अग्निहोत्री ने इस फोटो पर कैप्शन लिखा है, en route Delhi at Rajkumar Hirani. बता दें, राजकुमार हिरानी पर संजू फिल्म की एक असिस्टेंट डायरेक्टर ने यौन शोषण का आरोप लगाया था। महिला के मुताबिक संजू फिल्म के पोस्ट प्रोडक्शन के दौरान उसका यौन शोषण हुआ था। जब महिला ने विरोध किया तो राजकुमार हिरानी ने उसे फिल्म से निकालने की धमकी दी। यही नहीं, उसने कहा कि उसका करियर भी बर्बाद हो जाएगा। बॉलीवुड की हसीन अभिनेत्री पूजा बेदी एक बार फिर से शादी के बंधन में बंधने जा रही हैं। जी हां, आपको बता दें कि पूजा बेदी दूसरी बार शादी करने वाली है और ये शादी वो किसी और के साथ नहीं बल्कि अपने बचपन के दोस्त मानिक कॉन्ट्रैक्टर के साथ कर रही हैं। पूजा बेदी ने इसकी खबर एक न्यूज़पेपर के में कॉलम के द्वारा दी थी। आपको बता दें कि पूजा इस समय 48 साल की है। खबरों की माने तो पूजा बेदी ने वैलेंटाइन डे के दिन यानी 14 फरवरी को सगाई की है। अभिनेत्री के पहले पति का नाम फरहान इब्राहिम फर्नीचर वाला था। रिश्ते बेहतर न होने की वजह से इन दोनों ने साल 2003 में तलाक ले लिया था। पूजा बेदी इससे पहले भी 5 लोगों के साथ अफेयर कर चुकी हैं। पूजा बेदी ने 17 फरवरी को कॉलम में लिखा था, मैंने सगाई कर ली है, मेरे प्यार ने मुझे आसमान में सैकड़ों फीट ऊपर हॉट एयर बलून में प्रपोज किया। जब उसने मेरी उंगली में अंगूठी पहनाई तो मेरी आंखें भर आई थी। खबर के अनुसार पूजा बेदी और मानिक कॉन्ट्रैक्टर स्कूल के दोस्त हैं, जहां मानिक पूजा से 3 साल सीनियर थे। बताया जा रहा है कि 50 वर्षीय मानिक गोवा के रहने वाले हैं। दोनों काफी समय से एक दूसरे को डेट कर रहे हैं। आपको बता दें कि पूजा बेदी ने जो जीता वही सिकंदर, लुटेरे, आतंक ही आतंक जैसी फिल्मों में काम भी किया है। सो फ्रेंड्स, ये थी बॉलीवुड की कुछ हॉट हैपनिंग्स। अगर आप इसी तरह की खबरें सुनना चाहते हैं, देखना चाहते हैं तो please subscribe to our YouTube channel MP news TV या फिर आप फेसबुक भी लॉग इन कर सकते हैं W W dot Facebook slash M P news T V dot com पर।